नमस्कार दोस्तों, Quality Hub India के इस प्रोग्राम में मैं आर्यन विश्वकर्मा आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस प्रोग्राम में हम दो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट जो कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, यानी कि Audit और Inspection, इसके डिफरेंसेस के बारे में जानेंगे। लेकिन दोस्तों, प्रोग्राम शुरू करने से पहले सारे नए व्यूअर्स को मेरा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आप आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर लें। वीडियो लाइक करने से हमें मोटिवेशन मिलता है और आपके लिए इसी तरह के नए-नए वीडियो बनाने के लिए इंकरेजमेंट मिलता है। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया, Inspection और Audit ये दोनों के दोनों इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होते हैं किसी भी तरह के ऑर्गेनाइजेशन के लिए, चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग ऑर्गेनाइजेशन हो, चाहे कोई सर्विस ऑर्गेनाइजेशन हो। Inspections और Audit करना काफ़ी ज़रूरी होता है कि आप जो प्रोडक्ट बना रहे हैं, जो आप प्रोसेस फॉलो कर रहे हैं, क्या वो सही चल रहा है कि नहीं चल रहा है, क्योंकि अल्टीमेटली हमारा एम होता है कस्टमर का सेटिस्फैक्शन बनाए रखना, और कस्टमर का सेटिस्फैक्शन बनाए रखने के लिए हमें सही प्रोसेसेस का इस्तेमाल करना और सही प्रोडक्ट और सही सर्विसेज को कस्टमर को डिलीवर करना कंपनी का एक इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव होता है। और इसके लिए हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जानना कि क्या हमारे प्रोसेसेस सही चल रहे हैं, जिससे कि हम इंश्योर कर पाएँ कि हमारे प्रोडक्ट सही बन रहे हैं, कस्टमर के स्पेसिफिकेशन को मीट कर रहे हैं, या जो हम सर्विसेज कस्टमर को डिलीवर कर रहे हैं वो सर्विसेज भी मीट कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। तो दोस्तों, कस्टमर के रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए चाहे आप मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो, प्रोडक्ट बना रहे हो, चाहे आप सर्विसेज कर रहे हो, उसमें डिफरेंसेस तो होते ही होते हैं। यहाँ तक कि कहा जाता है कि आइडेंटिकल ट्विंस में भी डिफरेंसेस होते हैं। तो अगर आप प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरिंग करेंगे या सर्विसेज देंगे तो भी उसमें भी डिफरेंसेस तो होंगे ही होंगे। तो दोस्तों, अगर डिफरेंसेस होगा तो क्या होगा, वेरिएशन आता है, और वेरिएशन को कंट्रोल करने के लिए हमें Inspection और Audit को करना जरूरी है, ताकि हम उसको कंट्रोल कर पाएँ, वेरिएशन को मिनिमाइज कर पाएँ और कस्टमर के स्पेसिफिकेशन को मीट कर पाएँ। तो दोस्तों, जब हम Inspection की बात करते हैं तो प्राइमरी पर्पस हमारा Inspection करने का होता है कि जो प्रोडक्ट की या हमारे जो सर्विसेज हैं उसकी कंफर्मिटी को चेक करना। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं इस प्रोडक्ट की बात करूं तो ये एक पेन है, ठीक है ना। आप पेन का मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं तो मैन्युफैक्चरिंग करने के दौरान में मैं इसका Inspection करूंगा, ये जानने के लिए कि जो प्रोडक्ट बन रहा है क्या ये डिजायर्ड स्पेसिफिकेशन को मीट कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो Inspection में मैं क्या चेक करूंगा, हो सकता है कि मैं इसका ओडी चेक करूं, इसका ये लेंथ चेक करूं, इसका मैं कलर चेक करूं, कुछ और डायमेंशंस होंगे, है ना, उसको मैं चेक करूंगा। तो ये जो होगा मेरा Inspection कहलाएगा, क्योंकि मैं इसमें कंप्लायंस चेक कर रहा हूं किसी डिजायर्ड स्पेसिफिकेशन के हिसाब से मैं चेक करूंगा कि उसको कंप्लाई यानी कि मीट कर रहा है कि नहीं मीट कर रहा है। अगर मीट कर रहा है तो कंफर्म कर रहा है, अगर मीट नहीं कर रहा है तो फिर ये नॉन कंफर्मिटी हो जाएगी, यानी कि एनसी प्रोडक्ट हो जाएगा। तो Inspection में टिपिकली हम लोग कंप्लायंस या नॉन कंप्लायंस को चेक करते हैं किसी डिजायर्ड स्पेसिफिकेशन के अगेंस्ट में। अब अगर Inspection के टाइप की बात करते हैं तो दोस्तों इंडस्ट्री में बहुत सारे तरह के Inspection किए जाते हैं।
प्राइमरली अगर बात करें तो एक हमारा रिसिप्ट Inspection होता है, इन प्रोसेस Inspection होता है, हमारा फाइनल Inspection होता है। तो रिसिप्ट Inspection या इनकमिंग Inspection में क्या होता है, जो आप अपने सप्लायर से मटेरियल मंगवा रहे हैं आप उसको चेक करते हैं कि आपके जो स्पेसिफिकेशन है, जो कंट्रोल प्लान है, उसके हिसाब से प्रोडक्ट मीट कर रहा है कि नहीं मीट कर रहा है। वो हो गया रिसिप्ट Inspection या इनकमिंग Inspection. उसी तरीके से इन प्रोसेस Inspection, यानी कि आपके कंपनी में जो प्रोसेस कैरी किया जा रहा है, क्या उस प्रोसेस के हिसाब से आपका जो प्रोडक्ट बन रहा है वो डिजायर्ड स्पेसिफिकेशन को मीट कर रहा है, तो उसमें आप इन प्रोसेस Inspection करेंगे। अगेन कोई, आ, डिजायर्ड, आ, जो सिस्टम्स है, यानी कि कंट्रोल प्लान है या स्टैंडर्ड है या डॉक्यूमेंट है, उसके अगेंस्ट में हम चेक करेंगे। उसी तरीके से हमारा फाइनल Inspection होगा या प्री डिस्पैच Inspection होगा, यानी कि डिस्पैच करने से पहले, यानी कस्टमर को जो मटेरियल भेजना होगा प्रोडक्ट फिनिश कंडीशन में होगा, उसको भी हम कंट्रोल प्लान या कोई वर्क इंस्ट्रक्शन या कोई डॉक्यूमेंट स्टैंडर्ड या ड्राइंग के हिसाब से हम चेक करेंगे कि प्रोडक्ट डिजायर्ड स्पेसिफिकेशन को मीट कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो ये हमारे हो जाएँगे Inspection. इसके अलावा और भी तरह के Inspection होते हैं, लेकिन अगर ब्रॉडली बात करें तो incoming, in process, final inspection, बाकी इसके अलावा लेआउट Inspection भी होता है और कुछ कंपनी में कुछ अलग तरह के Inspection भी किए जाते हैं। अब अगर बात करते हैं Audit की, तो दोस्तों Audit जो होता है कंपेयर टू Inspection थोड़ा ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होता है, थोड़ा ज़्यादा कंप्रहेंसिव होता है और यहाँ पर हमारा फोकस जो रहता है वो प्रोसेस पे रहता है और वो सिस्टम पे रहता है। यानी कि Inspection फटाफट किए जाते हैं जबकि Audit को करने में टाइम लगता है। और Audit का जो डेफिनेशन है, अगर ISO 9000 2015 के भाषा में बात करें तो डेफिनेशन हो जाएगा systematic, independent and documented process for obtaining objective evidence and evaluating its objectively to determine the extent to which audit criterias are fulfilled. यानी कि दोस्तों इसमें सिस्टमैटिक अप्रोच किया जाता है, यानी कि कोई डॉक्यूमेंटेड सिस्टम रहेगा या एसओपी रहेगा, उसके हिसाब से आप डिटेल थोरोली आप चेक करेंगे, लेकिन इसमें इंडिपेंडेंट भी होना चाहिए, यानी कि आप खुद का Audit नहीं कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप किसी डिपार्टमेंट का Audit करना चाहते हैं तो आप उस डिपार्टमेंट के बंदे नहीं होने चाहिए, यानी कि एचआर का बंदा अपने डिपार्टमेंट का Audit नहीं करेगा, क्वालिटी एश्योरेंस का बंदा अपने डिपार्टमेंट का Audit नहीं करेगा। तो इसमें क्या होता है, इंडिपेंडेंट होता है, यानी कि अलग डिपार्टमेंट का बंदा Audit करेगा, अलग फंक्शंस का बंदा Audit करेगा और उसके लिए डॉक्यूमेंटेड प्रोसेस होता है जिसमें कि हम ऑब्जेक्टिव एविडेंसेस वगैरह देखते हैं, यानी कि हम थोरोली प्रोसेस को एंड टू एंड चेक करेंगे कि क्या पूरे डिफाइंड प्रोसेस को फॉलो किया गया है कि नहीं किया गया है। फॉर एन एग्जाम्पल अगर हमने इस प्रोडक्ट की बात की थी Inspection करने की, यानी कि Inspection में मैंने कुछ इंपॉर्टेंट डायमेंशन वगैरह चेक किए थे, ठीक है ना, लेकिन जब मैं इसका Audit करूंगा तो Audit में मैं थोरोली चेक करूंगा कि क्या इस प्रोडक्ट को बनाने के लिए जो प्रोसीजर डिफाइन किया गया है उसको फॉलो किया जा रहा है, मैन पावर जो लगाया गया है क्या मैन पावर कॉम्पिटेंट है कि नहीं है, इसमें अगर रिजेक्शंस होता है, रिवर्क होता है, तो क्या उसका हैंडलिंग करने का जो प्रोसीजर है, सिस्टम्स है, वो फॉलो किया जा रहा है कि नहीं किया जा रहा है, प्रॉपरली टैगिंग किया जा रहा है, मेटल का हैंडलिंग प्रॉपरली किया जा रहा है, मेटल का पैकेजिंग प्रॉपरली किया जा रहा है। तो इस सारे चीज़ों को हम डिटेल में Audit करेंगे। अब Audit में यह भी होता है कि डिफाइंड क्राइटेरिया को फुलफिल किया गया कि नहीं किया गया है। अब क्राइटेरिया क्या हो सकता है? क्राइटेरिया यानी कि आप Audit किस तरह के कर रहे हैं, क्या आप प्रोडक्ट का Audit कर रहे हैं तो आपका क्राइटेरिया अलग हो जाएगा, आप प्रोसेस का Audit कर रहे हैं, आप सिस्टम का Audit कर रहे हैं, आप सप्लायर का Audit कर रहे हैं, ठीक है ना, तो उसके हिसाब से आपका Audit का क्राइटेरिया भी बदलता रहता है। तो Audit में हम ये भी चेक करते हैं कि जो भी मेरा डिफाइंड क्राइटेरिया है क्या वो फुलफिल हो रहा है कि नहीं हो रहा है। और audit as compare to inspection थोड़ा ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव होता है। दोस्तों Audit को भी हम ब्रॉडली तीन कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं, फर्स्ट पार्टी, सेकंड पार्टी और थर्ड पार्टी Audit. अब ये पार्टी क्या होती है? फर्स्ट पार्टी का मतलब होता है घर के लोग घर के प्रोसेस को ही Audit करेंगे, यानी कि आपकी कंपनी है और आपकी कंपनी में अलग-अलग फंक्शंस हैं, अलग-अलग डिपार्टमेंट्स हैं और आपके कंपनी के ही लोग अलग-अलग डिपार्टमेंट में, क्रॉस डिपार्टमेंट में जाके Audit करेंगे। तो घर की बात घर में ही Audit की जा रही है, इसको हम कहेंगे फर्स्ट पार्टी Audit, यानी कि कोई बाहर का इंटरवेंशन नहीं है इसमें। दूसरा Audit हमारा हो जाएगा सेकेंड पार्टी Audit, यानी कि ये जो होता है ये सप्लायर और कस्टमर के बीच का Audit होता है, यानी कस्टमर अपने सप्लायर के यहाँ पर जाके Audit करता है जिसमें दोनों के बीच में कोई बिजनेस रिलेशनशिप हो। थर्ड पार्टी Audit में क्या होता है, कोई बिजनेस रिलेशनशिप नहीं होता है, इंडिपेंडेंट अथॉरिटी होती है, जैसे कि हमारे सर्टिफिकेशन बॉडी होते हैं जो कि ISO 9001, 14001 या IATF अलग-अलग Management सिस्टम के लिए आके Audit करते हैं और जो स्टैंडर्ड रहता है उसके हिसाब से कंप्लायंस, नॉन कंप्लायंसेस वगैरह वगैरह चेक करते हैं और आपको सर्टिफिकेट इशू करते हैं, या कोई गवर्नमेंट एजेंसी के लोग आके आपके यहाँ पर Audit करते हैं तो वो सारे जो Audit रहेंगे वो आपका थर्ड पार्टी Audit कहलाएगा। तो दोस्तों हम समराइज कर सकते हैं कि Inspection में मोस्टली हम लोग व्हाट देखते हैं, हम डायमेंशंस वगैरह चेक करते हैं, जबकि Audit जो होता है वाई को ढूंढता है, यानी कि थोड़ा डिटेल में जाता है, प्रोसेस और सिस्टम को क्वेश्चंस करता है। Inspection जो रहता है बेसिकली एक्शन पर क्वेश्चन करता है कि डिजायर्ड एक्शन सही हुआ कि नहीं हुआ, आप उसको चेक करके कंप्लायंस नॉन कंप्लायंस देखते हैं। जबकि Audit होता है ये पूरी प्रोसेस को चेक करता है कि पूरी प्रोसेस जो है सही तरीके से डिजाइन किया गया है, डेवलप किया गया है, उसको फॉलो किया जा रहा है और उसको फॉलो करने में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। Inspection जो होता है जनरली शॉर्ट टर्म का होता है, करंट सिनारियो को क्वेश्चन करता है, जबकि Audit जो होता है ये पास्ट को चेक करता है, यानी कि पास्ट के डॉक्यूमेंट सिस्टम्स को थोरोली चेक करता है और लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव को नजर में रखता है। कॉम्प्लेक्सिटी की भाषा में अगर बात करें तो Inspection थोड़ा सा सिंपल होता है, जबकि Audit थोड़ा सा ज्यादा कॉम्प्लेक्स होता है। Inspection जो रहता है जनरली एक्शंस क्रिएट करता है, जबकि Audit जो होता है रिकमेंडेशंस क्रिएट करता है। अगर डेप्थ ऑफ रिव्यू की बात करते हैं तो Inspection जो रहता है उतनी डेप्थ में नहीं आता है एज कंपेयर टू Audit. तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि इस प्रोग्राम से आपको Audit और Inspection इन दोनों के डिफरेंसेस को समझ में आ गया होगा। अगर आपको लगता है कि हमने इस डिफरेंसेस में कुछ पॉइंट को मिस किया है तो आप कमेंट सेक्शन में उसको मेंशन करना ना भूलें। और अगर आप चाहते हैं कि हम आपके लिए कोई नया वीडियो बना के लेकर आएं, उसके बारे में भी आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। और हाँ दोस्तों, अपने कैरियर को नई ऊंचाई में लेके जाने के लिए और आगे बढ़ने के लिए हमारे online training cum certification programme का बेनिफिट जरूर उठाएं। हमारे ऐप को गूगल प्ले स्टोर से, एप्पल के स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, या आप हमारे पोर्टल में डायरेक्टली courses dot quality hub India dot com में विजिट करके कोर्सेज को सिलेक्ट कर सकते हैं। काफ़ी इकोनॉमिकल प्राइस में बहुत ही डिटेल में कोर्स कंटेंट्स हैं विद एग्जाम्पल्स, केस स्टडीज़ और इंटरनेशनल लेवल के एक्रेडिटेशंस, ग्लोबली रिकॉग्नाइज कोर्सेज आपको कॉम्पिटिटिव प्राइसेस में मिलेंगे, जिसे आप घर बैठे सीख के अपने करियर को आगे बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, किसी भी तरह Consultancy सर्विसेज के लिए भी आप हमें कॉन्टैक्ट करना ना भूलें। हमारा फोन नंबर और हमारा मेल आईडी स्क्रीन पर डिस्प्लेड है। तो दोस्तों, हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। टेक केयर दोस्तों, जय हिंद।